दोस्टो क्या आप जानते हो प्लास्टिक सर्जरी की शुरुवात कहां से हुआ था अच्छा ये बताओ डल्टन ही क्या एटम का इंवेंड किया है और आप बता सकते हो कि नासा इस्टो से सच मुझ बहुत आगे चला लिया नहीं तो कोई बात नहीं आज हम आपको इंडियान स्पेस एंड टेक्नलोजी से जूड़ी हुई कुछ ऐसी बात बताएंगे जिसको सुनके आप जरूर हैरान होंगे तो नमस्ते दोस्तो वेलकम टो आवर चैनल मार्वलस मिस्ट्री और हा दोस्तो इस वीडियो के अंध में हम आपको इंडिया से रिल सर्जरी भी बाए हाथ की खेल बन गई है लेकिन आप शायद नहीं जानते कि इसकी शुरुवात कहां से हुई थी सिक्स सेंच्यूरी बीसी में सुस्त्रत ने सर्जरी करना शुरू किया था उनका लिखा गया किताब सुस्त्रत सिधांत में 300 सर्जिकल प्रोसेडियर्स के ब होता है उन्होंने ऑटोप्लास्टी यानि यह लव डिपेट के जैसे 15 तरह की सर्जरी किया था देखते हैं कि हमारी नेक्स्ट टॉपिक क्या है निमेर टू चंडरायन वान मार्स ऑर्बिटर मिशन ऐसे कूछ एचिपमेंस देखके आप शायद बहुत राउस्पिल कर रहे लेकिन यकिन मानिए यह हमारी देश की सद्यों पुरानिक हुवी है सूरिय सिर्धान्त में अर्थ का दायमेटर 12,874 km है जो असलियात में 12,742 km है इस ग्रंद में कहा गया है चांद को इस प्रिद्वी का चक्कर लगाने में 27.32166 दिन लगते है जो असलियात में 27.222 दिन लगते हैं अरिया भट्टा की ग्रंथ आरिया भट्या के मुताबी उसने कॉपर निकल्स से पहले ही हेलो सेट की मॉडल का एक्स्वेन किया था और उसने उस सदियों में ही चंद्र ग्रहन और सूरिय ग्रहन की सही समय निकल पाते थे बढ़ा मीर का बंच सिधान्त ग्रंथ में उसने ग्रह के मुवम्मेंट के बारे में भी बताया है चलिए इस ग्यान को बढ़ाते हैं निक्स्ट टॉपिक के साथ आपने ये कहाबत तो सुने होंगे ऐसे ही हमारे युनिवर्स छोटे छोटे एटम से बने हुए हैं किताबों के मुताबिक इस एटम को डेल्टन ने इन्वेंट किया था लेकिन उनके आभिसकार के कही सतियों पहले इंडियान साइंटिस आचारिया कनत ने 2600 में पहली बा सोचा अगर ये चावल उनकी मुष्टी भर सकता है तो ये चावल किस चीज से भड़ी है ये सवाल ही उनको एटम के करिप ले गया था उन्होंने इसके बारे में तीन बात्य कहा है एक पूरा युनिवर्स एटम से ही बना है और इस एटम को आखों से देखा नहीं जा सकता दो एटम को डिवाइड नहीं किया जा सकता तीन एटम को गत्ती और स्टीती में पाया जा सकता है इसलिए उनको फादर अफ एटोमिक ठियोरी भी कहा जाता है तो बढ़ते हैं हमारी निक्स टॉपिक के और नमर 4 भगवत गीता जिसे आज पूरी इंडिया में पूजा किया जाता है आज हम इसके बारे में बताएंगे लेकिन कुछ अलगीत नजर से यानि धर्मगरंत की तरह नहीं एक नॉलेज साइंस बुक की तरह आप लोगों में जो साइंस के सूडेंट है वो ज़रूर जी कभी नस्त नहीं हो सकता वो एक रूप से अन्य रूप में परिवर्तित होता है जैसे स्विच अन करने से बल जलता है यानि यहां इलेक्ट्रिक एनरजी लाइट एनरजी में कंवर्ड होता है भगबत गीता में अध्यदो स्लोक 23 में बताया गया है कि आत्मा कभी नस्त करता है क्या आप इस वीडियो से कुछ सीखे हो अगर हां तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना तो बढ़ते हैं हमारी निफ्स टॉपिक के और नूमर फाइफ पांस जार साल पहले जब कोई भी ऐलोपेथी का अस्तित्पर नहीं था तब इसे आर्वेट इंसानों के भरोसिमन दोस्त बन के खड़ा है आज 21st century में भी इसका इस्तमाल किया जाता है इपोक्रेटिस जिसको father of medicine कहा जाता है उससे कहीं वर्स पहले चरक जो एक काचरिया थे उसने आर्वेट का जन्म दिया था और उसने अपनी सारी experience को अपनी किताब चरक संहिता में लिखा था उसके किताब में 12,000 स्लोक लिखा गया है जिसमें 2,070,000,000 medical plant के importance के बारे में लिखा गया है उसके किताब में digestion, metabolism, immune system के बारे में बताया गया है जिनेटिक्स के बारे में भी उसने बताया है उन्होंने heart को controller मानते थे जो हमारे body के 13 channel से जुरा है ये किताब में उन्होंने इस शरीर के हर parts को निरमाय करने के तरीके बताया है 1800 से 100 BC में लिखा गया अर्थभेदा में आयरवेदा के बारे में बताया गया है अगर वीडियो अच्छा लगा तो like, share, comment ज़रूर करना तो बढ़ते है हमारी next topic के और दोस्तो आप लोगों में से 97% लोग NASA को स्पेस के दुनिया के बास्ता मानते हैं लेकिन इस्ट्रो यानि Indian Space Research Organization भी इससे कुछ कम नहीं है 1969 के 15th August को बिक्रम सरवाई ने इस्ट्रो का स्टापना किया था इसके लिए बिक्रम सरवाई को इस्ट्रो के फादर कहा जाता है 1915-1975 में पहली बार आरिय भत्र सैटलाइट को रासियन लॉंचर के द्वारा स्पेस में भेजा गया था 1990 में इंडिया ने PSLV को बनाया था यानि इंडिया की खुद की लॉंचर और हम आपको बता दे कि दुनिया की बस पांच ही तेस में ही खुद की लॉंचर है इसी तरह साल बीटता गिया और इस्टो और भी उन्नती के कदम पे चलते गए 2008 में चंडियान वन्ट को लॉंच किया और चांद में पहली बार पानी का खोच किया यहां तक कि नासा ने भी इस इंफॉर्मिशन को एप्रिसीट किया था और इसके लिए 386 क्रोर खर्च हुआ था जो एबरेज एंड गेम के खर्च के 14% है इसके बाद 2013 में मार्स मिशन में पहली कोर्सिस में सकस्स पाया और स्पेस हिस्टरी में अपना नाम दख्सो किया और दूसरी तरफ नासा ने इसमें 5 बार फेल हुआ जिसके बाद नासा ने इस्टो के संग काम करने का ओफर दिया वहाँ जाता है कि इस्टो की 40 साल की खर्ज ना सकी आदी साल की खर्ज के बड़ावर है। अब समय हो गया है Marvelous Fact को जानने की। Marvelous Fact आज की Marvelous Fact इंडियन फ्लैक से जुरी है। इंडियन फ्लैक जिसको तिरंगे भी कहा जाता है। उसके तीनों रंगों की एहमियत के बारे में हम आपको बताएंगे। सैफरन या गेर्वा ये रंग Courage और Sacrifice के प्रतिक है। वाइट या सफे ये रंग Truth और Purity के प्रतिक है। ग्रीन या हड़ा ये रंग Faith और Growth के प्रतिक है। और Beach के अशुक चक्रा जो की Motion and Growth की प्रतिक है। और इस फ्लैक को दिजाइन किया था पिंगलिव बनकिया ने। जो एक प्रिदम फाइटर था। आज की वीडियो यहीं पर खतम होती है। दुवाड़ा मुलाकात होगी नेक्स वीडियो में। तब तक के लिए, Stay Home, Stay Safe